आपके लिए डिफरेंसेस आपके स्लाइड पर भी हैं, तो मैम भी आपके लिए डिफरेंसेस प्रिपेयर करके लाई हैं। जिन्होंने नहीं किया है वो तैयार करेंगे, इसको लिखेंगे। तो याद करो जो इलेक्ट्रॉन निकला था वो कभी घूम फिर करके अपने घर लौटा नहीं है, इसीलिए फ्लो नॉन साइक्लिक था। तो एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बता दिया था कि जो क्वांटा रिक्वायर्ड होता है एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनाने के लिए, that is 8 photons. But भैया PS-II 4 इलेक्ट्रॉन ले क्यों, क्यों लेगा वो 4 इलेक्ट्रॉन जब उसके पास 4 इलेक्ट्रॉन की कमी होगी?
Hello students, welcome back to the Raftaar series. और आज हम कवर करेंगे chemiosmotic hypothesis. Before starting the actual topic of chemiosmotic hypothesis, थोड़ा सा प्रीवियस lecture के बारे में जिक्र करते हैं, जहां पर मैंने बच्चों आपको बोला था एक होमवर्क करने के लिए, that is you have to write the differences between a cyclic photophosphorylation and the non-cyclic photophosphorylation along with the difference in PS1 and PS2. And hopefully बहुत सारे बच्चों ने अपने कॉपी में वो डिफरेंस तैयार कर लिया होगा, है ना। जिन्होंने नहीं तैयार किया या जिन्होंने तैयार कर लिया है बच्चों, आपके लिए डिफरेंसेस आपके स्लाइड पर भी हैं, तो मैम भी आपके लिए डिफरेंसेस प्रिपेयर करके लाई हैं। जिन्होंने नहीं किया है वो तैयार करेंगे, इसको लिखेंगे, और जिन्होंने कर लिया है वो ये चेक करेंगे कोई पॉइंट मिस तो नहीं रह गया, ठीक है, तो उसको आप ऐड कर लोगे। जैसे रिवाइज करा देती हूँ फटाक से। We know that कि जो पिगमेंट्स PS1 और PS2 होते हैं, सिस्टम क्यों बोलते हैं, क्योंकि बहुत सारे पिगमेंट मिल करके photosynthesis में इन्वॉल्व होते हैं। 1 और 2 किस बेसिस पर नाम रखा गया है, depending upon the discovery. Since PS1 पहले आया था तो 1, वो बाद में आया था 2। दोनों के क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल का जो रिएक्शन सेंटर था उसका एब्जॉर्प्शन का पीक अलग अलग था। यहाँ पर 680 था, यहाँ पर 700 था। यहाँ पर आउटर सरफेस ऑफ थैलाकोइड्स में अरेंज होते हैं। अभी समझा दूंगी आउटर सरफेस और इनर सरफेस क्या होता है। एनसीईआरटी क्या करती है, तो मैं एनसीईआरटी देखोगे तो मैं आपको दिखा देती हूँ। एनसीईआरटी देखोगे तो मैं दिखा देती हूँ, एक सेकंड, ये सेकंड लाइन में डिफरेंस समझा देती हूँ। एनसीईआरटी में ऐसा लग रहा है कि PS2 और PS1 दोनों मेम्ब्रेन में धसे हुए हैं, वो बात बिल्कुल सही है क्योंकि पिगमेंट्स है तो पिगमेंट मेम्ब्रेन में ही धसा हुआ होता है। बट वो जो डिफरेंस ये है कि जो PS1 है ना, क्योंकि तुम्हें दो सरफेस दिखाई दे रही होंगी, ये तुम्हारी outer surface of thylakoidal membrane, ये तुम्हारी inner surface of thylakoidal membrane. तो उस डिफरेंस में ये कहने का मतलब है कि भैया तुम घर के तरफ तो हो, अब तुम घर में थोड़ा सा एक पैर बाहर की तरफ है, एक पैर अंदर की तरफ, तो तुम ये बोलोगे कि भैया you are facing towards the outer side, है ना। या बिल्कुल अंदर हो तो तुम ये बोलोगे कि तुम एकदम घर में कमरे के अंदर हो, या एक पैर अंदर की तरफ है तो what we gonna से कि we are facing towards inner side. Similarly ये है तो पूरी मेम्ब्रेन, बट PS1 कहाँ पे प्रेजेंट होता है, towards outer side, towards outer side, ठीक है, और ये टुवर्ड्स इनर साइड लगा होता है, जो एनसीईआरटी हमें क्लैरिटी नहीं देती है, ठीक है बच्चों। और क्या डिफरेंस है फटाफट देख लो।
जैसे सेकंड, हाँ, और क्या है, हमने पढ़ा हुआ है कि जो PS-I होता है वो ग्रैना में भी मिलता है, साथ ही साथ स्ट्रोमल लैमेले भी मिलता है। वो डायग्राम भी बनाया था हमने, देख लो। PS-I तुम्हें यहाँ पर ग्रैना में भी दिखाई दे रहा है और स्ट्रोमल लैमेले में भी दिखाई दे रहा है, जबकि PS-II सिर्फ तुम्हें कहाँ पर दिखाई देता है, ग्रैना, जिसको हम ग्रैनल लैमेले भी बोल सकते हैं। PS-I तुम्हें साइक्लिक में भी दिखाई दिया था, नॉन साइक्लिक में भी दिखाई दिया था, बिल्कुल कॉपी खोल करके बैठो। जबकि जो PS-II होता है वो सिर्फ और सिर्फ नॉन साइक्लिक में ही इन्वॉल्व होता है, है ना। मोर ओवर यहाँ पर क्योंकि PS-II ही नहीं होता तो कोई पानी की स्प्लिटिंग नहीं होती है, इसलिए कोई ऑक्सीजन भी नहीं निकलता। वेयर एज ये किससे रिलेटेड है, पानी की स्प्लिटिंग से। So these are some of the differences between PS-I and PS-II। साथ ही साथ मैम ने बोला था साइक्लिक एंड नॉन साइक्लिक के भी लिए लिखना है ना, तो कोई नहीं, आपके स्क्रीन पर है, अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो what we can do, we can switch off the light. So yes, non cyclic में दो, both photosystems are involve, very correct, ठीक है, दोनों कनेक्टेड होते हैं with the help of ETS, जबकि यहाँ पर सिर्फ एक ही फोटोसिस्टम्स इन्वॉल्व होता है बच्चों। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की रीसाइक्लिंग नहीं होती, याद करो जो इलेक्ट्रॉन निकला था वो कभी घूम फिर करके अपने घर लौटा नहीं है, इसीलिए फ्लो नॉन साइक्लिक था। जबकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का फ्लो साइक्लिक था, जो घर से निकला वही घूम फिर करके रिसाइकिल होकर के अपने घर लौट गया, साइक्लिक। यहाँ पर दोनों चीजें बनती है एटीपी और एनएडीपीएच, क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों एंजाइम्स होती हैं, जबकि यहाँ पर सिर्फ एटीपी बनता है क्योंकि यहाँ पर एक ही एंजाइम होती है। एंजाइम के रिस्पेक्ट में भी तुम चाहो तो एक पॉइंट और ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ पर फोटोलिसिस होती है ऑब्वियसली क्योंकि PS-II है, यहाँ पर फोटोलिसिस नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर PS-II नहीं होता। यहाँ पर ऑक्सीजन निकलेगा, यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं निकलेगा। ये सब सारी बातें हमने डिस्कस कर रखी हैं। और, और इन्होंने क्या दिखा दिया है, पूरा का पूरा प्रोसेस भी बना करके दिखा दिया। भैया जो इलेक्ट्रॉन निकला वो लौट करके नहीं आया, जो इलेक्ट्रॉन निकला वो ईटीएस के थ्रू लौट करके चला आया है, ठीक है। So this was all about the differences between cyclic and non cyclic. And एक चीज और यार, हमने ना ये वाली ईटीएस नहीं पढ़ी थी, हमने बहुत डिटेल ईटीएस पढ़ी है, और क्योंकि ये डिटेल ईटीएस ही आपके मतलब की है, इसी को आपको पढ़ना है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, है ना। तो हमने देखा था कि जो इलेक्ट्रॉन की फ्लो होती है वो सेवरल इलेक्ट्रॉन कैरियर्स के थ्रू होती है, और इलेक्ट्रॉन अपना एक जो सफर तय करता है, है ना, वो जिगजैग मूवमेंट शो करता है, जिसको क्या बोला था हिल एंड बेंडॉल ने, जेड्स की। मैंने नहीं बोला था बच्चों, हिल ने बोला था। इसीलिए लाइट रिएक्शन के बारे में बहुत सारी बातें इन्होंने बताई थी, इसलिए लाइट रिएक्शन को हिल रिएक्शन भी कह देते हैं, ठीक है। कैसा पाथवे है इसका, जेड, ठीक है, इसलिए इसको जेड स्कीम बोलते हैं। एक और चीज एनसीईआरटी ने लिखी हुई है, कि जब इलेक्ट्रॉन ट्रैवल करता है तो हाई रिडॉक्स से कहाँ गया, लो रिडॉक्स पोटेंशियल की तरफ, फिर ये सारे इलेक्ट्रॉन कैरियर्स की तरफ, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया। तो इसकी दो जर्नी होती है। कैसी जर्नी बच्चों? दो जर्नी होती है। जब ये हाई रिडॉक्स पोटेंशियल से लो रिडॉक्स पोटेंशियल की तरफ जा रहा है, मतलब सबसे पहले इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास, इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास फेओफाइटिन, यहां से जब ऊपर गया तो ऐसी जर्नी को हम क्या बोलते हैं बच्चों? This is said to be uphill journey, क्योंकि ये लो एनर्जी से हाई एनर्जी की तरफ गया है, तो this journey is called as uphill. जब ये ईटीएस के थ्रू, जैसे यार जैसे दिख रहा है ना वैसे याद कर लो, ऊपर गया अपहिल, सम, ठीक है, नीचे गया, ये जो ईटीएस के थ्रू जा रहा है ये कैसी जर्नी है? डाउनहिल। फिर ऊपर गया, दिस इज अपहिल, फिर नीचे आया डाउनहिल। तो ऐसे तुम याद रख सकते हो जैसा समझ में आ रहा है तुमको, ठीक है। अब हमें पता है अपहिल कब होती है, जब लो एनर्जी से हाई एनर्जी की तरफ जाते हैं, और downhill passive, passive, passive कैसे होता है? हाई एनर्जी से low energy. Getting my point? तो यस, लेकिन तुम इत-, अगर इतने पचड़े में नहीं पढ़ना चाहते हो तो सीधा सीधा तुमको जैसा दिखाई दे रहा है, ऊपर गया अपहिल, नीचे आया डाउनहिल, ऊपर गया अपहिल, नीचे आया डाउनहिल। तो इलेक्ट्रॉन की जो जर्नी होती है during such phosphorylation, that is both uphill as well as downhill, NCERT लिखती है, ठीक है। और इसी ऊपर नीचे ऊपर नीचे के चक्कर में एक पैटर्न बच जाता है जिसको हम बोलते हैं Z scheme. Okay, so we covered all these thing in the previous lecture also. अब बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहे हैं, that is <coughs> that is quantum requirement. That is what बच्चों, quantum requirement. Just a second, okay, that is not, हाँ, क्वांटम, Quantum Requirement. देखो यार, केमिस्ट्री फिजिक्स में आप क्वांटम मैकेनिक्स और क्वांटम फिजिक्स पढ़ते हो तो क्वांटा का मतलब आपको पता है, है ना। तो तुम क्वांटम को रिलेट कर सकते हो। क्या होता है क्वांटम का मतलब? Packet of light, packet of light. और इस पैकेट ऑफ लाइट को क्या बोलते हैं बच्चों? फोटॉन। तो ये तो क्वांटा का मतलब हो गया, जिसका मतलब है फोटॉन। रिक्वायरमेंट का मतलब क्या है? Photon required, photon required to form one molecule of oxygen.
What? To form one molecule of oxygen. अब इससे क्या समझ में आया यार? इसके लिए हमें पहले बात तो ये समझना पड़ेगा कि ऑक्सीजन बना कहाँ है, किस फोटोफॉस्फोराइलेशन में बना है। ऑक्सीजन बना है साइक्लिक वाले में या नॉन साइक्लिक में? तो फटाक से हम जवाब देंगे कि ऑक्सीजन वहीं पर बनता है जहां पानी की स्प्लिटिंग होती है। और पानी की स्प्लिटिंग किस फोटो सिस्टम से एसोसिएटेड है बच्चों? फोटो सिस्टम टू से, है ना। फिर याद करो कि जब फोटो सिस्टम में इसमें इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई थी तो मैम ने बताया था कि पानी स्प्लिट करेगा। जब एक वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट कर रहा है तो आधा मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बन रहा है। फिर से रिपीट कर रहे हैं, अभी हमने देखा, एक सेकेंड, हाँ अभी हमने देखा बच्चों कि जब एक पानी स्प्लिट कर रहा है तो two H plus plus two electron plus half molecule of oxygen is formed. हमें हाफ थोड़ी बनाना है, हमें तो पूरा कंप्लीट एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनाना है। दैट मीन्स एक और बनाने के लिए एक बार और रिएक्शन चलेगा, ठीक है। तो दैट मीन्स एक और बार पानी स्प्लिट होगा तो two H plus two electron plus half oxygen बन गया, बन गया ना। अब हाफ और हाफ क्या बना देंगे, एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन। एकदम बच्चों की तरह बता रही हूं। तो ओवरऑल बच्चों, ओवरऑल हम क्या बोलेंगे, कितना पानी स्प्लिट करता है, दो वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट कर रहे हैं और उस दो वाटर मॉलिक्यूल से चार प्रोटॉन्स निकल रहे हैं, चार इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं और क्या निकल रहा है, एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बन गया। बट इस एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनाने के लिए फोटॉन्स कितने लगे, उसी को बोलते हैं Quantum Requirement. तो एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बता दिया था कि जो क्वांटा रिक्वायर्ड होता है एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनाने के लिए, दैट इज एट फोटॉन्स। कितने? एट फोटॉन्स। अब आप सोच रहे होगे आठ फोटॉन्स क्यों, है ना, आठ फोटॉन्स क्यों? इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन को थोड़ा और अच्छी तरीके से। अब ध्यान से सुनना, पूरा का पूरा सुनने और समझने के ऊपर है बच्चों ये। अब देखो, हमने बोला पानी स्प्लिट करा, पानी स्प्लिट कर गया, आधा ऑक्सीजन बन गया, आधा ऑक्सीजन से दो इलेक्ट्रॉन निकले, है ना। वो दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन कहाँ जाने की कोशिश करेंगे, PS-II में। फिर हम बोल रहे हैं इससे तो आधा निकला, दैट मीन्स दो वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट करेगा, दो वाटर मॉलिक्यूल से चार H प्लस बनेंगे, एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बन जाएगा और चार इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। मतलब ओवरऑल कितने इलेक्ट्रॉन बन रहे हैं, दो नहीं चार। वो चारों के चारों इलेक्ट्रॉन कहाँ एंट्री मारेंगे, PS2 में मारेंगे। बट भैया PS2 चार इलेक्ट्रॉन ले क्यों? क्यों लेगा वो चार इलेक्ट्रॉन? जब उसके पास चार इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, है ना? वो चार इलेक्ट्रॉन की कमी कब होगी? जब चार फोटॉन्स आकर के स्ट्राइक करेंगे। देखो समझने की कोशिश करना, ठीक है? मैं फिर से एक साफ सुथरा डायग्राम ले रही हूं। ये हमारा PS2 है, ये हमारा क्या है, PS1 है। PS1 पे जब एक फोटॉन स्ट्राइक करता है, पैकेट ऑफ लाइट स्ट्राइक करती है बच्चों, तो एक इलेक्ट्रॉन रिलीज हो जाता है, पढ़ा हुआ है हमने। इस फोटो सिस्टम पे भी जब लाइट स्ट्राइक करेगी, लाइट साइमल्टेनियसली स्ट्राइक करती है, साइमल्टेनियसली स्ट्राइक करने की वजह से पिगमेंट मॉलिक्यूल एक्साइट होकर के अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देते हैं, जो हमने पढ़ा हुआ है पिछले lecture में, है ना। कहने का मतलब ये है कि ये PS2 ने इलेक्ट्रॉन कब रिसीव किया था, एक इलेक्ट्रॉन कब रिसीव किया था, जब इसके पास खुद के पास कमी थी, है ना। तो अगर इसको चार इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं तो इसको ये चार इलेक्ट्रॉन क्यों लेगा जब इसके पास चार इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। वो कमी कब होगी बच्चों, जब इस पे लाइट पड़ी होगी। कितनी लाइट पड़ी होगी बच्चों, जब आठ, सॉरी, चार इलेक्ट्रॉन की कमी का मतलब है चार फोटॉन्स पड़े होंगे इस पे। क्या पड़ा होगा बच्चों, चार फोटॉन्स। चार फोटॉन्स पड़े मतलब लाइट पड़ी, चार इलेक्ट्रॉन गायब। उस चार इलेक्ट्रॉन की कमी किसने पूरी की, पानी की स्प्लिटिंग। कितने पानी की स्प्लिटिंग से, दो पानी की स्प्लिटिंग से। दो पानी की स्प्लिटिंग से चार एच प्लस बना, एक ऑक्सीजन बना, चार इलेक्ट्रॉन बना। और ये जो चार इलेक्ट्रॉन भागे थे उनकी कमी को किसने पूरा किया, इसने पूरा किया, ठीक है। इसकी कमी खत्म हो गई, ठीक है। अब ये जो चार इलेक्ट्रॉन है ये ईटीएस के थ्रू कहाँ आ जाते हैं, ये ईटीएस के थ्रू सारे के सारे कहाँ आ जाते हैं, PS1 में। PS1 ये चार इलेक्ट्रॉन क्यों लेगा भाई, तभी लेगा ना जब इसके पास कमी होगी। इसने भी ये चार इलेक्ट्रॉन क्यों लिया, जब इसके पास कमी थी। क्यों कमी थी, क्योंकि चार फोटॉन्स आकर के स्ट्राइक किए थे और चार इलेक्ट्रॉन निकल गया था। क्या इसके पास भी कमी है बच्चों? बिल्कुल कमी हो रखी है ना, इसका भी तो इलेक्ट्रॉन उड़ा हुआ है। बट चार इलेक्ट्रॉन लेने के लिए कितनी कमी होनी चाहिए इसके पास, चार इलेक्ट्रॉन। और वो चार इलेक्ट्रॉन की कमी इसको कब होगी, जब इसके पास भी कितने फोटॉन्स पड़े होंगे इसके ऊपर, चार फोटॉन्स। तो चार फोटॉन्स पड़े होंगे, चार इलेक्ट्रॉन निकला होगा, बट कोई बात नहीं, इस चार इलेक्ट्रॉन की कमी कौन पूरी कर देगा, ये वाला चार इलेक्ट्रॉन जो कहां से आ रहा है, PS2 से आ रहा है। तो this is how इनकी जो इलेक्ट्रॉन की कमी है वो फुलफिल हो गई, ठीक है। PS2 की कमी किसने की? पानी ने। इसकी कमी किसने पूरी की? इस वाले इलेक्ट्रॉन ने जो यहां से आ रहा है, है ना। तो हुआ क्या बच्चों, एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनाने के लिए चार फोटॉन्स PS2 पर पड़े, चार फोटॉन्स PS1 पर पड़े, तो ओवरऑल कितने फोटॉन्स हो गए? चार प्लस चार, आठ फोटॉन्स। तो this is said to be a quantum requirement. तो ये Quantum Requirement बच्चों एक्सप्लेन की गई है फॉर नॉन साइक्लिक ओनली। क्यों? क्योंकि स्प्लिटिंग, ऑक्सीजन ये सब कहाँ होता है? नॉन साइक्लिक में। साइक्लिक में कोई पानी की स्प्लिटिंग होती ही नहीं, ऑक्सीजन ऑक्सीजन कुछ निकलता ही नहीं है, तो वहां पर Quantum Requirement की बात हम नहीं करते हैं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। सारी किताबों में सिर्फ यही लिखा रहता है कितने फोटॉन्स, तो बहुत सारे बच्चे सिर्फ आठ फोटॉन्स याद करके बैठ जाते हैं, बट उन आठ फोटॉन्स के पीछे का मैकेनिज्म वो है। साथ ही साथ कभी-कभी ये भी पूछता है कि कितने प्रोटॉन्स बने, कितने इलेक्ट्रॉन्स बनते हैं पानी की स्प्लिटिंग से, ठीक है। जब एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनता है तो चार प्रोटॉन्स और चार इलेक्ट्रॉन, और एक मॉलिक्यूल के साथ बनाने के लिए आठ फोटॉन्स, ठीक है। ये आपको याद रखना है, आठ फोटॉन्स याद रखने हैं, चार प्लस एच प्लस चार इलेक्ट्रॉन, किसको बनाने के लिए? एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन को बनाने के लिए, ठीक है बच्चों, ओके। फिर हमने पिछले lecture में पढ़ा था यार, चाहे साइक्लिक याद करो चाहे नॉन साइक्लिक याद करो, हमने बोला था एटीपी बन रही है, है ना, लेकिन हमने उसके पीछे का मैकेनिज्म नहीं पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे बच्चों मैकेनिज्म, बट यार बड़ा इजी है तुम लोग के लिए मैकेनिज्म पढ़ना। क्यों? क्योंकि तुम लोग का बेस ऑलरेडी तैयार है। क्योंकि जो मैकेनिज्म या जो थ्योरी हम इस्तेमाल करने वाले हैं उस थ्योरी का नाम है Chemiosmosis या केमी ऑस्मोटिक थ्योरी। जहां पर भी एटीपी बनाना सीखना है ना यार, वहां समझ जाना इस थ्योरी को हम पढ़ने वाले हैं। और ये थ्योरी तुमने ऑलरेडी पढ़ रखी है in the chapter respiration in plants. तो भैया आप रिलैक्स हो जाओ, क्योंकि ये तो बड़ा इजी आने वाला है आपके लिए, because आप ऑलरेडी पढ़ रखे हो, ठीक है। डिफरेंस क्या है, डिफरेंस सुन लो। वहां पर तुमने रेस्पिरेटरी ईटीएस पढ़ा था क्योंकि वो रेस्पिरेशन में चला था, यहां पर तुम photosynthesis वाला पढ़ने वाले हो, ठीक है। वो भी मेम्ब्रेन में चला था, ये भी मेम्ब्रेन में चलेगा, बट डिफरेंस क्या है, वो चला था माइटोकॉन्ड्रिया के मेम्ब्रेन में, ये चलेगा थाइलाकोइड के मेम्ब्रेन में, ठीक है। But mechanism basic is same यार, बेसिस जो बेसिक है ना वो सेम है। और बेसिक है क्या, सुन लो फटाफट। Chemiosmosis बोल सकते हो या तुम इसको केमी ऑस्मोटिक थ्योरी बोल सकते हो। पहले इसको हाइपोथेसिस बोला जाता था। हाइपोथेसिस का मतलब क्या होता है बच्चों, ऐसा माना जाता है, बट वही बात है ना, हाइपोथेसिस चलती रही चलती रही चलती रही तो वो बिलीव बन गई और उसके बाद उसको थ्योरी का नाम दे दिया गया, है ना। तो ये थ्योरी बताने वाले वही साइंटिस्ट है जिन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया के मेम्ब्रेन में एक्सप्लेन किया था, उन्हीं साइंटिस्ट ने क्लोरोप्लास्ट के मेम्ब्रेन में भी एक्सप्लेन किया। और उन साइंटिस्ट का नाम क्या है, पीटर मिशेल। क्या नाम है बच्चों? पीटर मिशेल, ठीक है, यही साइंटिस्ट हैं। इन्होंने क्या किया है, he explained, explained the mechanism behind, the mechanism behind ATP formation. But बच्चों यहां पर हम एटीपी फॉर्मेशन किसमें पढ़ रहे हैं? एटीपी फॉर्मेशन इन क्लोरोप्लास्ट, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया का ऑलरेडी पढ़ रखे हैं, अब दोबारा थोड़ी रिपीट करेंगे, है ना। तो अगर आपसे सवाल पूछा जाए क्या फॉर्मेशन एटीपी की सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, कतई ना। क्यों? क्योंकि माइटो, सॉरी, हाँ सॉरी, ठीक है, हाँ, कि अगर माइटो आपसे पूछा जाए कि एटीपी की फॉर्मेशन सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया में होती है तो कतई ना। क्यों? क्योंकि हम देखते ना कि क्लोरोप्लास्ट में बन सकता है, है ना। लेकिन बचपन से हमें यही पढ़ाया गया कि ATP formation takes place in mitochondria, तो अब वो तुम्हारी, तुम्हारा, हमारा जो मिथ है वो क्लियर हो गया है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट में भी चल सकती है, शर्त ये है कि ऐसे एटीपी फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये एटीपी फॉर्मेशन जो हो रही है that is taking place in the presence of light, ठीक है। तो यहां पर हम पढ़ेंगे मैकेनिज्म। जैसे यार जब वहां पर मैकेनिज्म पढ़ा था तो यही तो पढ़ा था कि कोई ग्रेडियंट बन गया था। वो किसका ग्रेडियंट था बच्चों? वो प्रोटॉन्स का ग्रेडियंट था। प्रोटॉन्स के ग्रेडियंट से पीएच ग्रेडियंट बना, पीएच ग्रेडियंट से इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट बना, और इन सब ने मिलकर के पीएफ, पीएमएफ बनाया था, दैट इज प्रोटॉन मोटिव फोर्स। यहां पर भी वही है, यहां पर भी वही है, ध्यान से सुनना। ये जो लिखा है ना कि मैकेनिज्म, ये मैकेनिज्म क्या एक्सप्लेन करता है? ये मैकेनिज्म ये बोलता है कि एटीपी का जो फॉर्मेशन है, ध्यान से सुनना बच्चों, एटीपी का जो फॉर्मेशन है that is linked with, linked with development of, development of proton motive force. PMF का मतलब प्रोटॉन मोटिव फोर्स। और ये प्रोटॉन मोटिव फोर्स कौन-कौन मिलकर के बनाता है बच्चों? प्रोटॉन मोटिव फोर्स अभी आप पढ़ोगे तीन चीजें मिलकर के बनाती हैं। प्रोटॉन का ग्रेडियंट, साथ ही साथ पीएच ग्रेडियंट, साथ ही साथ इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट। ये ग्रेडियंट्स क्या होते हैं और कैसे बन जाते हैं, इन पर तो हम जिक्र करेंगे ही करेंगे अभी, है ना। ग्रेडियंट का मतलब क्या होता है? डिफरेंस।
कंसंट्रेशन में डिफरेंस। अगर प्रोटॉन के कंसंट्रेशन में डिफरेंस है Proton gradient, पीएच में डिफरेंस है पीएच ग्रेडियंट, इलेक्ट्रोकेमिकल में डिफरेंस है इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट, और इन तीनों से क्या बन जाता है? PMF, that is proton motive force. अच्छा, इनके बनने से क्या होगा? ये सब कुछ लिंक्ड है with the help of, sorry, ये सब कुछ लिंक्ड है विद द डेवलपमेंट ऑफ, और you can say with the formation of ATP. तो इस पूरे हाइपोथेसिस में हमें यही पढ़ना है बच्चों, how that ATP gets formed inside the chloroplast. Clear हो गया बेसिक, ठीक है। और ये बेसिक हमने रेस्पिरेशन वाले में भी पढ़ रखा है, ठीक है। चलो आओ अब देख लेते हैं यार कि ये ग्रेडियंट्स बनते क्यों हैं, ठीक है। आओ फटाफट देखते हैं, इस हाइपोथेसिस के बारे में समझते हैं। अच्छा, हाइपोथेसिस समझने के लिए हमें एक मेम्ब्रेन उठाना पड़ेगा। किसकी मेम्ब्रेन उठाएंगे हम? थैलाकोइड की मेम्ब्रेन उठाएंगे। एक थैलाकोइड यहाँ पर बनाया हुआ है, है ना। कल भी हमने डिस्कस किया था बच्चों, रिवाइज करा देती हूँ कि thylakoid itself is double membrane. तो ये जो स्पेस आपको दिखाई दे रही है, this is what, this is thylakoidal membrane. जो अंदर वाला सरफेस है, जो ल्यूमन को फेस कर रहा है, हम उसको क्या बोलते हैं? Inner surface of thylakoidal membrane. जो बाहर की तरफ है हम उसको क्या बोलते हैं? Outer surface of thylakoidal membrane. और ये थैलाकोइड कहाँ प्रेजेंट है? ठीक है, तुम्हें बाहर की तरफ क्या दिखाई दे रहा है? क्लोर स्ट्रोमा। जैसे ये वाला डायग्राम देखो, ये वाला डायग्राम देखना, ये है ना, ये है ना, तो ये बाहर सारे क्या है? ये ग्रैना है, ठीक है। इसके बाहर क्या प्रेजेंट होगा? इसके बाहर प्रेजेंट होगा तुम्हारा क्लोरोप्लास्ट, है ना। और क्लोरोप्लास्ट में इस जगह को क्या बोलते हैं बच्चों? स्ट्रोमा। तो अगर मैं एक थैलाकोइड के बाहर देखूं तो क्या प्रेजेंट है? स्ट्रोमा ही तो प्रेजेंट है। तो इसलिए बाहर की स्पेस को हमने क्या लिख दिया है? बाहर की स्पेस को हमने लिख दिया है बच्चों स्ट्रोमा, ठीक है। बाहर की स्पेस को हमने लिख दिया है स्ट्रोमा। क्लियर हो गया? अब सुनना यार, जहां जहां पे भी एटीपी बननी है वहां वहां पर एटीपी की मशीन लगी होगी, प्लांट लगा होगा। यार कोई चीज बनाना है, कपड़े बनाने हैं, जूते बनाने हैं, ऑब्वियसली तुम प्लांट तो लगाओगे ना। सिमिलरली एटीपी बनानी है तो प्लांट तो लगाना पड़ेगा, मशीन तो लगाना पड़ेगा, है ना। ATP machinery जिसके दो हिस्से होते हैं, एफ नॉट एफ वन, तो ये मशीन भी तुम्हें मेम्ब्रेन में घुसी पड़ी दिखाई दे रही है, है ना। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज जो आपको याद रखनी है कि पीटर मिशेल ने इस एटीपी के मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करने के लिए, फोटोफॉस्फोराइलेशन को एक्सप्लेन करने के लिए कौन सी फॉस्फोराइलेशन इस्तेमाल की है, साइक्लिक और नॉन साइक्लिक। तो एज पर एनसीईआरटी, ठीक है, एज पर एनसीईआरटी, मैं तुम्हें एनसीईआरटी डायग्राम दिखा देती हूँ। ये देखो, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है जिसमें थैलाकोइडल मेम्ब्रेन है to explain chemiosmosis, to explain chemiosmosis. तो आप देख सकते हो इसमें PS-II भी है और PS-I भी है। तो कौन सा फोटोफॉस्फोराइलेशन होता है जिसमें PS-II PS-I दोनों होता है? तो आंख बंद करके आप बता सकते हो that is non cyclic photophosphorylation. मतलब जिस फोटोफॉस्फोराइलेशन को मद्देनजर रखते हुए हमें थ्योरी पढ़नी है दैट इज नॉन साइक्लिक, ठीक है, तो हम उसी का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है बच्चों, प्लीज नॉन साइक्लिक वाला नोट्स अपने आगे आँखों के सामने खोल करके बैठिए, लिंक करना वुड बी इजी, है ना। अभी हमने पढ़ा था यार कि इनमें क्या प्रेजेंट होते हैं, इनमें प्रेजेंट होते हैं फोटो सिस्टम्स, तो क्यों ना फोटो सिस्टम्स बना ले, ठीक है। कौन कौन से फोटो सिस्टम्स प्रेजेंट है? PS2 एंड एक और होता है PS1, बना लेंगे। अच्छा, क्योंकि एनसीईआरटी पूरे मेम्ब्रेन में दिखाती है इसलिए हम PS2 PS1 मेम्ब्रेन में ही धसा पड़ा दिखाएँगे। वी आर नॉट कंसर्न कौन बाहर कौन अंदर, वो डिफरेंस में लिखवा दिया है ऑलरेडी, ठीक है, ओके। तो ये कौन सा है, ये लिख देते हैं बच्चों PS2। होता क्या है बच्चों, सूरज भगवान से लाइट पड़ती है, कौन सी लाइट में प्लांट्स इंटरेस्टेड होता है, सिर्फ PAR, that is 400 से 700 वाली, उसी को हम बोलते हैं फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन, या हम उसको बोलते हैं विजिबल रेंज ऑफ स्पेक्ट्रा, ठीक है। वो लाइट पड़ती है, <clears throat> ठीक है, वो लाइट पड़ती है। PS2 क्या हो जाता है, उसके पास पिगमेंट्स है, पिगमेंट्स अंडरगो एक्साइटेशन, और एक्साइटेशन से क्या हो जाता है बच्चों, एक्साइटेशन से हो जाता है इलेक्ट्रॉन का रिलीज, है ना। अब इलेक्ट्रॉन के रिलीज से, इलेक्ट्रॉन के रिलीज से क्या होता है, इस PS के पास कमी हो जाती है, किसकी, इलेक्ट्रॉन की। बट इसकी उसको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इनके पास एक कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है towards lumen side, towards inner surface of thylakoidal membrane, that is OEC। OEC का फुल फॉर्म क्या होता है, ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स। जैसा नाम वैसा काम। तो ये क्या करता है, ऑक्सीजन को इवॉल्व कराएगा। कैसे इवॉल्व कराता है बच्चों, पानी की स्प्लिट करवा करके, पानी की लाइसिस करवा के, ब्रेक डाउन करा के। तो पानी लाइस हो गया, फोटोलिसिस में गया, आधा ऑक्सीजन बना और साथ ही साथ इलेक्ट्रॉन रिलीज हुए। बच्चों यहाँ पर मैं इलेक्ट्रॉन के नंबर से, प्रोटॉन के नंबर से बिल्कुल आपको परिचय नहीं करवा रही हूं, मैं आपको सिर्फ ये बताऊँगी इस हाइपोथेसिस के थ्रू कि ग्रेडियंट डेवलप कैसे हो रहा है, because that is only important for us, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, हुआ क्या, लाइट पड़ी, इलेक्ट्रॉन निकला, इलेक्ट्रॉन की कमी को किसने पूरा किया, पानी ने। पानी स्प्लिट कहाँ हो रहा है बच्चों, ल्यूमन के तरफ। पानी स्प्लिट कहाँ हो रहा है, ल्यूमन के तरफ। होता क्या है बच्चों, ल्यूमन में H प्लस का कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन को स्क्वायर ब्रैकेट से दिखाते हैं, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। ल्यूमन में जो H प्लस का कंसंट्रेशन है वो ऑलरेडी हाई है, स्ट्रोमा में जो H plus का कंसंट्रेशन है, H plus का कंसंट्रेशन है वो पहले से कम है। ये पहले से गरीब है यार, ये पहले से अमीर है। गरीब और गरीब होता जा रहा है, अमीर और अमीर होता जा रहा है, जैसे हमारी इंडिया की कहानी है, है ना। इसको थोड़ा सा ध्यान में एग्जाम्पल के तौर पर रखना। अब होगा क्या, याद करो, थोड़ा लिंक कराती हूँ रेस्पिरेशन से। हुआ क्या था, आईएमएस में H plus का कंसंट्रेशन पहले से हाई था, अब मैट्रिक्स से प्रोटॉन और पंप होते रहे, वो और अमीर हो गया with respect to H plus, है ना। सिमिलरली ल्यूमेन पहले से अमीर है H plus को लेकर के, ऑलरेडी पैसा बहुत ज्यादा है, यहां पर पहले से कम था। इसके बावजूद क्या हुआ, ल्यूमन में ही पानी की स्प्लिटिंग हो गई, तो इस पानी की स्प्लिटिंग से H plus और आ गया ल्यूमन में, पहले से अमीर था और H plus आ गया। तो पहला रीजन है डिफरेंस को क्रिएट करने वाला, वो कौन सा रीजन है, पानी की स्प्लिटिंग टुवर्ड्स ल्यूमन। याद रखते रहना क्या है, पानी की स्प्लिटिंग, ठीक है। अब होगा क्या, भूल जाओ इसको। अब हम आ जाओ ये इलेक्ट्रॉन पर। हुआ क्या था, हुआ क्या था बच्चों, इलेक्ट्रॉन जब निकला था, याद करो <clears throat> एक सेकेंड याद करा देती हूँ। इलेक्ट्रॉन जब निकला था तो सबसे पहला जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है, this is first electron acceptor, कौन था, फेयोफाइटिन। तो वो इलेक्ट्रॉन कहाँ गया होगा बच्चों, वो इलेक्ट्रॉन जाएगा फेयोफाइटिन के पास, है ना, किसके पास, फेयोफाइटिन के पास। बट ये जो फेयोफाइटिन है ना, ये कहाँ के तरफ प्रेजेंट है, ये जो फेयोफाइटिन प्रेजेंट है that is present towards outer surface. ये मैं नहीं लिख रही हूँ, ये एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है, मार्क कर लेना, पूरी एनसीईआरटी की लाइन भी अभी दिखाऊंगी। ये इलेक्ट्रॉन कहाँ गया, फेयोफाइटिन के पास, जो थोड़ा बाहर की तरफ है, आउटर सरफेस पर प्रेजेंट है। इसके बाद क्या होता है बच्चों, ये अपना इलेक्ट्रॉन किसको दे देता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है पीक्यू को। पीक्यू कौन है, प्लास्टोक्यूनॉन। कौन है, पीक्यू, प्लास्टोक्यूनॉन। और प्लास्टोक्यूनॉन कहाँ है, मेम्ब्रेन के अंदर है। यार एक सिंपल सा चीज है, मेम्ब्रेन के बारे में हम इस चैप्टर में नहीं पढ़ रहे हैं, मेम्ब्रेन के बारे में हम ऑलरेडी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में पढ़ चुके हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही तो है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो टेल है वो कैसा होता है, उसको पानी से बिल्कुल प्यार नहीं होता है ना। तो अगर ये अंदर है तो उसको भी पानी से प्यार नहीं है, इसको लिपिड से प्यार है। अगर ये बाहर है तो बाहर का एनवायरनमेंट कैसा होता है, एक्वस, तो इसको पानी से प्यार है। ये फंडा हमेशा चलेगा, ठीक है, ओके। हुआ क्या, इलेक्ट्रॉन जो निकला वो फेयो के पास गया था, फेयो से कहाँ गया, प्लास्टोक्विनॉन जो अंदर की तरफ है। जितने भी क्यूनॉन पार्टिकल्स होते हैं सारा काम वही खराब करते हैं, है ना। वहां पर भी क्यों यूबी क्विनॉन जो था वही प्रोटॉन्स को खींच खींच के काम खराब कर रहा था, है ना। यहां पर भी ये जो यूबी सॉरी प्लास्टोक्विनॉन होते हैं लालची होते हैं। लालची क्यों होते हैं यार, क्यों होते हैं लालची? इनको ये इलेक्ट्रॉन तो चाहिए ही चाहिए। फेयोफाइटिन से पीक्यू को एक्सेप्ट किया, स्ट्रोमा में भी H plus है, पैसा तो है ही ना, भले ही कम ही सही, ठीक है, H plus है। अब ये क्या करते हैं, H plus को भी खींच लेते हैं स्ट्रोमा से। कितने लालची है ना। तुम्हें कोई बोलेगा कि एक टॉफी मांग, एक टॉफी पकड़ा रहा है या एक चॉकलेट दे रहा है, तुम बोलोगे नहीं भैया मुझे तो ये भी चाहिए। प्लास्टोक्विनॉन भी यही किया, इलेक्ट्रॉन तो खींचा ही खींचा फेओफाइटिन से, प्रोटॉन्स को भी खींच लिया। प्रोटॉन्स को जब ये खुद खींच लेगा और इलेक्ट्रॉन्स को भी खींच रहा है, तो इलेक्ट्रॉन्स का गेन क्या कहलाता है बच्चों? रिडक्शन कहलाता है, है ना। अब देखना एनसीईआरटी यार तुम्हें आधी बातें बताती है, आधी बातें अपने पेट में रखती है। ये एनसीईआरटी डायग्राम है, ठीक है, ये एनसीईआरटी डायग्राम है, याद रखना, ठीक है। हुआ क्या, इलेक्ट्रॉन निकला था, इन्होंने फेओफाइटिन नहीं दिखाया, तुम्हें याद रखना है। इलेक्ट्रॉन कहाँ गया था? फेओफाइटिन के पास। फेओफाइटिन के पास के बाद किसके पास गया? प्लास्टोक्विनॉन के। प्लास्टोक्विनॉन देखो प्रोटॉन एक्सेप्ट कर रहा है और प्रोटॉन की एक्सेप्टेंस से किस में कन्वर्ट हो जा रहा है? PQH2 में। फिर एक्सेप्ट होने के बाद इसको मजा नहीं आया, लग रहा है यार पुराने जब फॉर्म में थे ना, पुराना रूप ज्यादा अच्छा था। तो पहले PQ ने H को एक्सेप्ट करके क्या बना लिया? PQH2। क्या बना लिया बच्चों, ध्यान से सुनना, PQH2 बना लिया। फिर ये वापस से इसको मजा नहीं आया तो किसमें कन्वर्ट होगा? PQ में कन्वर्ट होगा। तो वहां पर एक क्विनॉन साइकिल चलती है। क्विनॉन साइकिल आपके सिलेबस में नहीं है। अब इससे हम ब्रीफ क्या निकालें, अभी एनसीईआरटी ने लिखा है तो ब्रीफ तो निकालना पड़ेगा ना। सुनो ध्यान से, हुआ क्या, PQ ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन खींचा। किससे इलेक्ट्रॉन खींचा? यहां पर कौन था? फेओफाइटिन। ध्यान से सुनना बच्चों, फेओफाइटिन से इलेक्ट्रॉन खींचा, इलेक्ट्रॉन तो खींच लिया, इलेक्ट्रॉन के साथ प्रोटॉन्स को भी खींच लिया। कहां से? स्ट्रोमा से। अब ये दोनों को एक्सेप्ट करने की वजह से ये खुद रिड्यूस्ड हो गया। किस फॉर्म में? PQH2 के फॉर्म में। मजा नहीं आया तो इसको वापस से किसमें कन्वर्ट होना है? प्लास्टोक्विनॉन में। अब वापस से प्लास्टोक्विनॉन में कन्वर्ट होना है मतलब ऑक्सीडेशन होना है। अब ऑक्सीडेशन होगा तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों निकलेंगे, दोनों निकलेंगे ना। अब देखो क्या होगा, अब देखो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो निकलेगा, ध्यान से सुनना बच्चों, इलेक्ट्रॉन जो निकलेगा वो तो कहां चला जाएगा? नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास, जिसका नाम है साइटोक्रोम बी सिक्स एफ। क्या नाम है बच्चों? साइटोक्रोम बी सिक्स एफ। ध्यान से सुनना एक सेकेंड, उसका नाम क्या है? Cytochrome B six F. Electron तो चला गया, हमने अभी पढ़ा था ना कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों निकल रहे हैं। इलेक्ट्रॉन ये कहां चला गया? ये इलेक्ट्रॉन तो आगे नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कैरियर को चला गया, that is cytochrome B six F, जो तुम्हें दिखाई दे रहा है। अब ये जो साइटोक्रोम बी सिक्स एफ है ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन कैरियर है, इसका प्रोटॉन में कोई इंटरेस्ट है ही नहीं।
इसका प्रोटॉन में बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो जब प्लास्टोक्विनॉन ने ये H plus निकाला तो बोल रहा है भाई तू ले ले, बट इसको इंटरेस्ट ही नहीं है, तो इसने लिया तो नहीं, बट धक्का दे दिया किसकी तरफ, ल्यूमेन की तरफ। होगा क्या, तुम्हें एक तो कोई टॉफी है, मिल्की बार है फॉर एग्जाम्पल, या किस्मी बार, बहुत पुराने जमाने में आती थी, तुम्हें कोई ज़बरदस्ती दे रहा है, ज़बरदस्ती दे रहा है, अब तुम कहीं गए हो, ठीक है, अब कौन खाता है यार किस्मी बार, है ना, पुराने बच्चे तो खा भी लेते थे, अब यार इतनी सारी अच्छी अच्छी चॉकलेट्स है, किसको पसंद आएगी किस्मी बार, बट तूने शर्म के मारे आंटी से किस्मी बार ले तो लिया, but you are not interested in eating that, what you will do, आप फेंक दोगे उसको कहीं ना कहीं, है ना। सिमिलरली ये इलेक्ट्रॉन में तो इंटरेस्टेड था तो इलेक्ट्रॉन तो ले लिया, प्रोटॉन्स में इंटरेस्टेड ही नहीं है क्योंकि ये प्रोटॉन कैरियर ही नहीं है, तो ये इसको धक्का दे देता है किधर की तरफ, देखो किधर की तरफ आते हुए नजर आ रहे हैं ल्यूमेन। अगर ये प्रोटॉन्स यहाँ से आया था उसको वहीं फेंक देते ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, बट इसको लाए यहाँ से और फेंके किधर की तरफ, ल्यूमेन की तरफ। ल्यूमेन में ऑलरेडी H plus ज्यादा था और ज्यादा हो गया था पानी की स्प्लिटिंग से, अब और ज्यादा हो गया है क्योंकि ये वाला भी घूम फिर करके कहाँ आ गया, ये वाला भी घूम फिर करके आ गया टुवर्ड्स ल्यूमन, ठीक है। तो यहां तक हम पहुंच चुके हैं, अब आगे देखना, ध्यान से सुनना, ठीक है। अब क्या होगा, इसने प्रोटॉन तो लिया नहीं, इसने प्रोटॉन तो लिया नहीं, तो इस प्रोटॉन को किधर की तरफ धक्का दे दिया, टुवर्ड्स ल्यूमेन की तरफ, ये भी आ गया, पहले से ये था, अब ये दूसरा रीजन है। अब क्या होगा, अब क्या होगा, साइटोक्रोम बी सिक्स एफ किसको दे देते हैं, नोट्स में देखो, साइटोक्रोम बी सिक्स एफ दे देते हैं प्लास्टोसाइनिन को। अब आप सोच रहे होगे मैम प्लास्टोसाइनिन आपने अंदर क्यों दिखाया, बिकॉज एनसीईआरटी दिखाती है और लिखती भी है कि जो प्लास्टोसाइनिन है वो कहाँ पे प्रेजेंट है। जैसा बनाओगे यार वैसे ही याद रहेगा, जो हम बनाते हैं वो छप जाता है, तो बनाना भी ऐसे ही है। Plastocyanin it is present towards inner surface of thylakoidal membrane. अब क्या होता है यार, अब ये अपना इलेक्ट्रॉन किसको दे देगा, अब ये अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है किसको, पी एस वन को। किसको बच्चों, पी एस वन को, ठीक है। अब जानबूझ के मैंने आउटर सरफेस पे दिखाया क्योंकि तुम्हारे समझने के लिए, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है ये कहाँ की तरफ लगा होता है, आउटर की तरफ। तो ये अपना इलेक्ट्रॉन किसको दे देता है बच्चों, पी एस टू को। अच्छा, पी एस टू ने इलेक्ट्रॉन लिया क्यों, फिर से रिवाइज करा रही हूँ। पी एस टू इलेक्ट्रॉन तभी लेगा जब इस पे क्या पड़ी होगी, लाइट। तो ऑब्वियसली हमने कल ही डिस्कस किया था कि लाइट साथ में पड़ती है, एक्साइटेशन इनका साथ में होता है। दैट मीन्स इनके पास का भी एक इलेक्ट्रॉन गायब हो रखा है और उस गायब वाले इलेक्ट्रॉन की कमी किसने पूरी की है, इस वाले इलेक्ट्रॉन ने जो घूम फिर करके यहाँ से आया है, ठीक है। अब ये क्या होता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन किसको दे देता है बच्चों, आयरन सल्फर कॉम्प्लेक्स को। आयरन सल्फर अपना कॉम्प्लेक्स किसको दे देता है, एफडी को। एफडी क्या होता है? फेरोडॉक्सिन। फेरोडॉक्सिन अपना इलेक्ट्रॉन किसको दे देते हैं? एफएनआर को। एफएनआर क्या होता है? फेरोडॉक्सिन एनएडीपी रिडक्टेज, जो उस इलेक्ट्रॉन का इस्तेमाल करते हैं और एनएडीपी प्लस को रिड्यूस करते हैं, रिडक्शन होता है to form NADPH plus H plus. अब मेरी एक बात बताओ, हम बोल रहे हैं ये इलेक्ट्रॉन को इस्तेमाल कर रहा है, रिडक्शन में इलेक्ट्रॉन भी होगा और प्रोटॉन्स भी तो चाहिए होंगे, तभी तो रिडक्शन होगा। तो स्ट्रोमा में ऑलरेडी H प्लस कम है, <coughs> है ना। अब क्या होता है, जब इसको रिड्यूस कराना है तो उस H प्लस का इस्तेमाल तो करना पड़ेगा ना यार। वो H प्लस कहाँ से इस्तेमाल हो रहा है? ये H प्लस जो खर्च हो रहा है NADP प्लस को रिड्यूस कराने के लिए, ये H प्लस भी कहाँ से आ रहा है? स्ट्रोमा से, ठीक है। दैट मीन्स बेचारा ये गरीब था पहले से ही, हमने इसके 10-20 रुपए और खर्च कर दिए और गरीब हो गया। किससे गरीब हो गया? किससे कंपेयर कर रहे हैं? ल्यूमेन से। और ल्यूमेन अमीर होता चला गया, पहले से अमीर तो और अमीर हो गया। क्यों? क्योंकि उसका H प्लस यहां से बढ़ गया पानी की स्प्लिटिंग से, ये H प्लस के आने से। अब हुआ क्या, ये सब होने के बाद H प्लस का कंसेंट्रेशन यहां और बढ़ गया, यहां पर कम रह गया। ऐसे ग्रेडियंट को क्या बोलते हैं बच्चों? ऐसे ग्रेडियंट को हम बोलते हैं, प्रोटॉन्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंस है ना, तो Proton gradient. अब एनसीईआरटी पढ़ोगे तो लिखा हुआ है यार, पीएच वीएच आपको, आप ऑलरेडी महारथी हो उसमें केमिस्ट्री में, है ना। तो पीएच आपको पता है H प्लस, तो कैसा पीएच हो जाएगा? एसिडिक, है ना। दैट मीन्स इसके यहाँ पर प्रोटॉन्स का कंसंट्रेशन बढ़ने से जो पीएच है ल्यूमेन का वो क्या हो गया है? कम, और यहाँ का जो पीएच है वो हो गया है बढ़, बढ़ चुका है। यहां पर कम, यहां पर ज्यादा, ज्यादा का मतलब ग्रेडियंट बन गया। और ये ग्रेडियंट किसका बना है? पीएच का बना है, इसीलिए इस ग्रेडियंट को क्या बोलते हैं बच्चों? पीएच ग्रेडियंट। अब जैसा हमने वहां पर इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट बना पढ़ा था, यहां पर भी है। यहां पर क्या हो रहा है? H प्लस का कंसंट्रेशन, H प्लस क्या है? प्रोटॉन्स है, यहां पर ज्यादा है इधर के मेम्ब्रेन की तरफ, ल्यूमेन की तरफ, और स्ट्रोमा में क्या है? कम है। तो ऐसे ग्रेडियंट को क्या बोलते हैं बच्चों? ऐसे ग्रेडियंट को बोला जाता है इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट। क्या बोला जाता है? इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट।
तो तीन ग्रेडियंट बन गए, कौन कौन से? PH, proton and electrochemical gradient. अच्छा, ग्रेडियंट बन गया है तो अब होगा क्या? ये ग्रेडियंट डेवलप करते हैं एक फोर्स, उस फोर्स का नाम होता है प्रोटॉन मोटिव फोर्स। अब वो प्रोटॉन मोटिव फोर्स क्या करेगा? अब जो ये फोर्स जनरेट हो रही है इस ग्रेडियंट के बनने से, ये फोर्स उस ग्रेडियंट को तोड़ देगी, है ना। दरवाजे पे फोर्स लगाओगे यार किसी भी चीज पे तो एक टाइम के बाद वो टूट जाता है। तो इस डिफरेंस के बनने से जो फोर्स जनरेट हुई है वो इस ग्रेडियंट को तोड़ेगी। तोड़ने का मतलब क्या है यार, याद करो जब रेस्पिरेशन में आईएमएस में इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में बहुत ज्यादा प्रोटॉन्स इकट्ठा हो गए थे, वहां पे भी ग्रेडियंट बना था, वहां पर भी फोर्स जनरेट हुआ था और उस फोर्स का इस्तेमाल करके उनको वापस पवेलियन अपने लौटा दिया गया था, है ना, जहां से वो आए थे, या आप कह सकते हो जहां पर उनकी कंसंट्रेशन कम थी, बराबर कर दिया, बांट दिया। सिमिलरली यहां पर भी दोनों तरफ कंसंट्रेशन बराबर रखना है क्लोरोप्लास्ट को, उसको मजा नहीं आ रहा ऐसा भेदभाव करने में, है ना। तो वो क्या करेगा, ल्यूमेन से H plus को, सॉरी ल्यूमेन से H, ल्यूमेन की तरफ से H plus में भेज देगा, यहां से उठाएगा वहां फेंक देगा, यहां से उठाएगा वहां फेंक देगा। बट फेंकेगा मतलब जा रहा है H plus, जाने का स्ट्रोमा की तरफ एक ही रास्ता है और वो रास्ता कौन है, एफ नॉट एफ वन, है ना। अब आप तो इतने होशियार हो ही, क्योंकि आप रेस्पिरेशन वाला ईटीएस पढ़ रखे हो यार, तो ये ईटीएस तो कुछ भी नहीं है, ये ईटीएस उसके सामने कुछ भी नहीं है। तो जब आपको वो समझ में आ गया तो ये तो बिल्कुल ही आ जाएगा, है क्या इसमें। तो यार याद करो, जब वहां पर प्रोटॉन्स की मूवमेंट हो रही थी, जब वो वापस मैट्रिक्स की तरफ आ रहे थे, तो क्या बन रहा था, एटीपी बन रहा था, है ना। सिमिलरली जब H plus, ये जो एक्स्ट्रा H plus है जिनकी वजह से ये सब कहानी घटी है, जब ये वापस से स्ट्रोमा की तरफ आएंगे तो क्या होता है बच्चों, तो बनती है एटीपी। एडेनोसिन डाइफॉस्फेट रिएक्ट करता है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के साथ तो बनता है adenosine triphosphate, that is said to be energy currency of the cell. क्या बोलते हैं, एटीपी, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये एटीपी क्यों बन पाया, क्योंकि इस F1 वाला जो पार्ट था ना, इसके पास एंजाइम होती, सेम वही है, सेम वही है। कौन सी एंजाइम होती, एटीपी सिंथेटेज, जो ये सारा एटीपी बना रही है। क्या कर रही है, एटीपी बना रही है इनसाइड क्लोरोप्लास्ट। तो I hope ये एटीपी फॉर्मेशन आपको क्लियर होगा बच्चों। फिर से रिपीट कर रही हूँ, ये एटीपी बना क्यों, क्योंकि डिफरेंस बना है। डिफरेंस किस किस का बना है, पीएच का बना है, इलेक्ट्रोकेमिकल डिफरेंस बना है और एक प्रोटॉन का डिफरेंस बना है। इन तीनों डिफरेंस ने एक फोर्स जनरेट कर दी फोर्स ने क्या किया, ग्रेडियंट को ब्रेक किया। क्वेश्चन आता है ग्रेडियंट कैसे ब्रेक हुआ, डिफरेंस कैसे ब्रेक हुआ? जब हमने प्रोटॉन्स की मूवमेंट कराई, कहां से कहां, ल्यूमेन से स्ट्रोमा के तरफ, किसके थ्रू कराई, एफ नॉट एफ वन के थ्रू कराई। तो ये देखा गया है बच्चों, जब H प्लस मूव करता है from lumen to the stroma, then there is a formation of ATP, then there is a formation of ATP. ठीक है, और एक और लाइन लिखी हुई है, ये एटीपी तब तक नहीं बनता क्लोरोप्लास्ट के अंदर जब तक ये लाइट नहीं पड़ती, क्योंकि लाइट नहीं पड़ती इलेक्ट्रॉन नहीं निकलता, इलेक्ट्रॉन नहीं निकलता इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट नहीं होती, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट नहीं होती तो प्रोटॉन्स का ट्रांसपोर्ट नहीं होता, ये सब कुछ नहीं होता तो ये ग्रेडियंट नहीं बनता, ग्रेडियंट बनता नहीं तो टूटता नहीं, टूटता नहीं तो एटीपी नहीं बनती। So everything is linked with the light. इसीलिए इस प्रोसेस को हम बोलते हैं photophosphorylation. So now it is clear that how ATP gets formed during photophosphorylation that takes place inside chloroplast. ठीक है, अब तुम सोचोगे मैम नोट्स भी लिखवा दो, तो बिल्कुल अब तैयार हो जाओ, समझ लिया हमने, अब एक एक करके नोट्स लिखते हैं। तो सबसे पहले यार बिफोर वेस्टिंग मच टाइम, मैं ना, क्योंकि बच्चों को यही प्रॉब्लम होती है, तीन रीजंस होते हैं यार, तीन रीजंस होते हैं Proton gradient के बनने के। ठीक है, मैं यही लिखवा देती हूँ, three reasons, three reasons for development of, for development of proton gradient. NCERT ने भी पॉइंट करके लिखा है बच्चों, और वो सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। Development of proton gradient, सबसे पहला रीजन क्या था Proton gradient के बनने का? सबसे पहला रीजन था स्प्लिटिंग ऑफ वाटर। सबसे पहला रीजन क्या था? Splitting of water. ये क्वेश्चन आता है कि स्प्लिटिंग कहाँ हुई थी? टुवर्ड्स ल्यूमेन, तभी तो ल्यूमेन में इकट्ठा हो गए एच प्लस। पहला रीजन एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। ठीक है, दूसरा रीजन जो है वो बी मार्क है। अब ध्यान से सुनना क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ना यही समझ नहीं आता है एनसीईआरटी ने लिखा क्या है, इसलिए मैंने सीधा स्क्रीनशॉट लगा दिया है कि तुम यहीं पर समझ के यहीं पर लिख लो। जब इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट होती है फोटो सिस्टम्स के थ्रू होती है ना, क्योंकि एक्साइटेशन हुई है, इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हो चुके हैं, तो वही इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तभी तो बनता है ईटीएस, नहीं तो कैसे बनेगा ईटीएस। तो ये बात बिल्कुल सही है, इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, उसी टाइम पर प्रोटॉन्स की ट्रांसपोर्टेशन हो रही है अक्रॉस द मेम्ब्रेन, हुई थी ना, हुई थी ना। प्रोटॉन्स स्ट्रोमा से कहाँ लाए गए थे? एक सेकेंड, प्रोटॉन्स स्ट्रोमा से कहाँ लाए गए थे बच्चों?
ल्यूमेन में। तो ट्रांसपोर्टेशन तो हुई थी, क्यों हुई अब आगे देखो। दिस हैपेंस बिकॉज जो प्राइमरी एक्सेप्टर होता है इलेक्ट्रॉन का, which is located towards the outer side of the membrane, transfers its electron. अब ये किसकी बात कर रहे हैं? प्राइमरी एक्सेप्टर कौन होता है जो सबसे पहले एक्सेप्ट किया, और सबसे पहले किसने एक्सेप्ट किया बच्चों? फेओफाइटिन एक्सेप्ट किया। एनसीईआरटी ना नाम लिख देना तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। एनसीईआरटी नाम तो लिखती नहीं, दिस दैट फलाना ढमकाना लिखती है, है ना। इसीलिए तुम अपने पेंसिल पेन जो भी उठाओ यही लिख दो कि प्राइमरी एक्सेप्टर कौन है, फेओफाइटिन। इस फेओफाइटिन ने जो कि कहाँ की तरफ प्रेजेंट होता है, outer side of the membrane, इसलिए हमने बाहर की तरफ बनाया हुआ है। ट्रांसफर्स इट्स इलेक्ट्रॉन, इसने फेओफाइटिन ने अपना इलेक्ट्रॉन किसको ट्रांसफर किया, not to an electron carrier but to an hydrogen carrier. ये किसकी बात कर रहा है? ये बात कर रहा है प्लास्टोक्विनॉन की। देखो एनसीईआरटी लिखती है कि प्लास्टोक्विनॉन इलेक्ट्रॉन कैरियर नहीं है, ये एक हाइड्रोजन कैरियर है। हाइड्रोजन कैरियर है, बिल्कुल सही बात है, but it's electron carrier as well, ठीक है। But we will go by the NCERT. तो याद रखना है इस फेओफाइटिन ने क्या क्या सारा काम खराब किया, इसने एक ऐसे को ट्रांसफर कर दिया जो Proton कैरियर है, तभी इसने Proton को एक्सेप्ट कर लिया, है ना। बट ये Proton कैरियर था, आगे जितने भी लगे हुए थे carriers, they were not interested in that proton, तो वो Proton को किसी ने लिया नहीं और उसको धक्का दे दिया गया ल्यूमेन की तरफ। आओ एनसीईआरटी रीड करो। अब हुआ क्या, हेंस दिस मॉलिक्यूल, दिस मतलब लिखो एनसीईआरटी में, ये दिस किसके लिए, पीक्यू के लिए। This molecule removes a proton from the stroma while transporting an electron. बिल्कुल सही बात है। ये देखो, ये देखो, पीक्यू ने जब इलेक्ट्रॉन ले रहा था, एक्सेप्ट कर रहा था, प्रोटॉन्स खींचा, और जब ये ट्रांसफर कर रहा था किसको, नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन कैरियर को, तो ये बड़ा चालाक था, ये इलेक्ट्रॉन के साथ Proton भी ट्रांसफर कर रहा था। साइटोक्रोम बी सिक्स भी ओवर स्मार्ट था, इलेक्ट्रॉन तो ले लिया, Proton को किधर की तरफ फेंक दिया, ल्यूमेन की तरफ, ठीक है। तो यही लाइन लिखी हुई है कि this molecule removes a proton from the stroma while transporting an electron. When this molecule passes on its electron to the electron carrier on the inner side of the membrane, the protons are released into the inner side or the lumen side of the membrane. ठीक है, क्लियर हो गया कि जब इसने आगे पास करने की कोशिश की उन इलेक्ट्रॉन कैरियर्स को जो इनर साइड में प्रेजेंट होते हैं, मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, उन्होंने लिया नहीं और उसको पुश कर दिया गया, धक्का दे दिया गया towards lumen side of the membrane. तो जो सेकेंड रीजन था वो किसकी वजह से था?
इसी प्लास्टोक्विनॉन की वजह से, ठीक है। ओके, नेक्स्ट लास्ट जो रीजन है कि जो एनएडीपी रिडक्टेज एंजाइम होती है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है? Stroma side of the membrane. अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट जैसे सवाल आता है, क्वेश्चन ये आएगा कि एनएडीपी रिडक्टेज कहाँ पे प्रेजेंट होती है, ठीक है। एक ऑप्शन होगा, बहुत सारे ऑप्शन होंगे, जिस दो ऑप्शन में आप कंफ्यूज होगे वो बता रहे हैं। एक ऑप्शन होगा स्ट्रोमा और एक ऑप्शन होगा स्ट्रोमा साइड। तुम डायग्राम देखोगे ना, क्योंकि यार जो हम देखते हैं, हम तो बच्चे हैं, जो हम देखते हैं हमें वही लगता है, हमें लगता है यार ये स्ट्रोमा की तरफ है, दैट मीन्स ये सब कुछ, ये जो एफ एन आर है स्ट्रोमा की तरफ हो रहा है। नहीं, देखो चिपकी हुई है ना, मतलब है तो मेम्ब्रेन का हिस्सा, बट फेस किसको कर रही है? स्ट्रोमा के तरफ फेस कर रही है। तो आंसर होगा कि ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है? Stroma side of the membrane. तो डोंट गेट कंफ्यूज्ड, ठीक है। वो कंफ्यूज करेंगे तुम्हें कंफ्यूज नहीं होना, बिकॉज एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जो एनएडीपी रिडक्टेज होती है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है? Stroma side of the membrane. ये क्या करती है भैया? इलेक्ट्रॉन तो ले ही रही है, अब रिडक्शन के लिए तुम्हें प्रोटॉन्स भी चाहिए, है ना। तो देखो, along with electrons that come from the acceptor of electrons of PS1, ये इलेक्ट्रॉन कहाँ आ रहा है? PS1 से आ रहा है। Protons are also necessary for the reduction of NADP plus, बिल्कुल नेसेसरी है NADP plus के रिडक्शन के लिए। क्या बनाने के लिए? NADPH plus H plus। तो ये प्रोटॉन्स को भी खर्च कर जाते हैं स्ट्रोमा से। तो यार जहां जहां से भी देखो स्ट्रोमा के तरफ से ही घट रहा है। ये वाला प्रोटॉन जो अंदर एंट्री मारता है वो भी स्ट्रोमा की तरफ से आ रहा है। ये वाला जो प्रोटॉन्स चाहिए इनको रिडक्शन कराने के लिए ये भी स्ट्रोमा से आ रहा है। तो इन सबसे Proton gradient बन गया। फिर एनसीईआरटी लिखती है यार, हम बार बार कह रहे हैं ग्रेडियंट बन रहा है, ग्रेडियंट बन रहा है, फायदा क्या है उस ग्रेडियंट का? Why we are so much interested? देखो यही लाइन है, why we are so much interested in the development of proton gradient. Yes, why? सोचो, why you are interested यार, मकसद क्या है? मकसद ये है यार, देखो मकसद ये है, देखो आते हैं बताते हैं, जस्ट सेकेंड। हाँ, importance, what is the importance of proton gradient? It is the development of this gradient, development of this gradient is linked with, is linked with ATP formation, इसीलिए इसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। कैसे लिंक्ड है, ठीक है, कैसे इसकी लिंकेज हम साबित करेंगे कि ये बन रहा है तो एटीपी फॉर्मेशन हो रही है, कैसे बताया था हमने? अभी हमने देखा कि जब ये ग्रेडियंट डेवलप हो रहा था तो इसका ब्रेकडाउन हुआ, breakdown of this gradient, breakdown of this gradient will lead to will lead to formation of ATP. बिल्कुल सही बात है, जब तक ग्रेडियंट बनेगा नहीं ग्रेडियंट टूटेगा नहीं, और जब तक वो टूटेगा नहीं एटीपी बनेगा नहीं, है ना। टूटने का मतलब क्या है? कंसंट्रेशन बराबर करना, और वो बराबर कैसे हुआ था? ये भी क्वेश्चन आता है कि ब्रेकडाउन कैसे होता है। Breakdown occur, breakdown occur by movement of, by movement of H plus from, कहां से कहां? ये क्वेश्चन पीवाईक्यू का है, lumen to stroma, breakdown of H plus from lumen to stroma, ये क्वेश्चन आया हुआ है बच्चों। इस तरीके से हम ब्रेकडाउन कराते हैं ग्रेडियंट की, ठीक है, ओके। अब ब्रेकडाउन कराने के लिए तुम्हें एक मशीनरी भी तो चाहिए जिस रास्ते के थ्रू तुम H plus को बाहर फेंक रहे हो, क्योंकि H plus कहीं से भी नहीं जा सकता, एक पर्टिकुलर रास्ता है, उस रास्ते का नाम क्या है? एफ नॉट एफ वन। तो हमने Proton gradient की इंपॉर्टेंस देख ली, अब एफ नॉट एफ वन के बारे में देख लेते हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया था बच्चों, F naught F one ATP बनाने वाले मशीन के हिस्से हैं, इसलिए इसको हम क्या लिख रहे हैं? ATP machinery. ये एफ नॉट एफ वन कहाँ पे प्रेजेंट है? थाइलाकॉइड। थाइलाकॉइड किसका हिस्सा है? क्लोरोप्लास्ट, इसलिए एनसीईआरटी इसको C F naught C F one लिखती है। जैसे हमने वहां पर पढ़ा था, ये जो एफ नॉट है, सब कुछ पढ़ा हुआ है बच्चों हमने पहले भी। ये जो एफ नॉट है, ध्यान से देखना इस डायग्राम को, ये जो एफ नॉट है ये मेम्ब्रेन में धसी हुई है। मेम्ब्रेन में कौन धसा पड़ा होता है? प्रोटीन। जो प्रोटीन मेम्ब्रेन में धसा होता है उसको हम टनल प्रोटीन बोलते हैं या ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन बोलते हैं। और वो किसके लिए काम करती हैं? वो चैनल बनाती हैं। तो ये चैनल का मतलब क्या है यार? रास्ता है, है ना। तो ये जो एफ नॉट है ये भी एक चैनल बना रही है, ये भी एक रास्ता बना रही है, किसके लिए? किसके चलने के लिए? एच प्लस के चलने के लिए। तो क्या इस एच प्लस को भेजने के लिए, इस एच प्लस को चलाने के लिए कोई एनर्जी खर्च कर रहे हैं? नहीं, क्योंकि एच प्लस की मूवमेंट कहां से कहां हो रही है बच्चों? हाई से लो हो रही है। और आपको पता है जब मूवमेंट हाई से लो हो तो एनर्जी थोड़ी खर्च होती है, वो तो पैसिव ट्रांसपोर्ट है, है ना। इसीलिए एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है ये जो एफ नॉट प्रेजेंट होते हैं वो एच प्लस की ट्रांसपोर्ट कराते हैं, एच प्लस का डिफ्यूजन कराते हैं। बट क्योंकि इस डिफ्यूजन में इस प्रोटीन की मदद ली गई है, इस एफ नॉट की मदद ली गई है, इसीलिए फैसिलिटेड डिफ्यूजन वर्ड लिखा हुआ है। अब मैं तुम्हें वो लाइन बताती हूँ वो कौन सी है, क्या लिखा है एनसीईआरटी ने, जैसे सेकंड।
एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि सी एफ नॉट क्या होता है, बेस, सब कुछ सेल में पड़ा हुआ है, ये पूरा का पूरा मेम्ब्रेन में धसा हुआ होता है और यही बनाता है trans membrane channel for the facilitated diffusion of H plus. और डिफ्यूजन कहां से कहां हो रही है एच प्लस की? From lumen, from lumen to stroma. ठीक है, अब एफ नॉट के बाद ये किसमें एंट्री मारेगा? सी एफ वन में। इसको हम बोलते हैं हेड पीस। और यहीं पर एक एंजाइम प्रेजेंट होती है बच्चों जिसका नाम क्या होता है? एटीपी सिंथेटेज, जो किससे लिंक्ड है? एटीपी को बनाने से। ये बाहर की तरफ निकली हुई होती है, प्रोट्यूड्स आउटसाइड। ये देखो, प्रोट्यूड का मतलब झांकना, एक सेकेंड, देखो बाहर की तरफ निकली हुई ना, स्ट्रोमा साइड को फेस कर रही है, आउटर साइड को फेस कर रही है। ठीक है, फिर एक एनसीईआरटी ने लाइन लिखी हुई है कि जब H plus F not के बाद एफ वन में एंट्री मारता है, उसके एंट्री से इनमें कोई कंफर्मेशनल चेंज होता है। कंफर्मेशनल चेंज का मतलब क्या है? Change related to structure. तो जैसे इसके स्ट्रक्चर में कोई कंफर्मेशनल चेंज आती है, ये एटीपी सिंथेटेज जो एंजाइम है ना, ये एक्टिव हो जाता है। इसको पता चल जाता है भैया H plus आ गया है, अब इसका इस्तेमाल करना है। और उसी H plus को इस्तेमाल करेंगे जब वो उससे मूव करेगा किसको बनाने में? एटीपी को बनाने में। इसीलिए एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि कंफर्मेशनल चेंज होता है सी एफ वन में, तभी खूब सारी एटीपी सिंथेसाइज होती है क्लोरोप्लास्ट में। ठीक है, तो ये हमने बात कर ली ATP machinery की भी। तो बच्चों हमने सब कुछ देख लिया, हमने वो तीन रीजंस पढ़ लिए जिसकी वजह से वो सारे ग्रेडियंट्स डेवलप हुए थे, फिर हमने उन ग्रेडियंट का इंपॉर्टेंस भी पढ़ लिया। ग्रेडियंट का इंपॉर्टेंस के बाद हमने देख लिया कि भैया अल्टीमेटली एटीपी बना कैसे है, कोई मशीनरी थी, बिल्कुल पढ़ लिया है। उसके बाद एनसीईआरटी ने हमें कुछ रिक्वायरमेंट्स बताए हैं। जैसे सेकंड, ये देखो लिखा हुआ है कि Chemiosmosis को कराने के लिए पीटर मिशेल को क्या-क्या रिक्वायरमेंट लगी थी? क्या लगा था? मेम्ब्रेन। कौन सा मेम्ब्रेन था बच्चों? ये थैलाकोइडल मेम्ब्रेन। और क्या चाहिए था? Proton pump. Proton को पंप किया गया था ना स्ट्रोमा में। पंप वर्ड का मतलब है भैया, पंप वर्ड का मतलब क्या होता है? लो टू हाई। तो यही तो हुआ था, स्ट्रोमा में ऑलरेडी कम था, है ना, और पीक्यू ने उधर से उठा करके ल्यूमन की तरफ भेज दिया जिधर कंसंट्रेशन पहले से हाई था। और क्या चाहिए था? Proton gradient, ऑब्वियसली क्योंकि ग्रेडियंट बनेगा नहीं तो टूटेगा नहीं। और क्या चाहिए? एटीपी सिंथेटेज। ये चार चीजें चाहिए होती है Chemiosmosis के लिए। उसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है, एनर्जी का इस्तेमाल हुआ है to pump protons across the membrane. अब बहुत सारे बच्चे ये सोचेंगे भैया एनर्जी खर्च हो गई प्रोटॉन्स को पंप कराने में। <coughs> <coughs> जैसे सेकंड बच्चों, हाँ यहाँ पर इसका मतलब है यार सब कुछ जो हुआ है ना वो लाइट के पड़ने से हुआ है। दैट मीन्स ये किससे रिलेटेड है, रेडिएंट एनर्जी। लाइट एनर्जी ने भैया ये सारा काम कराया है, ठीक है, क्योंकि उसी के पड़ने से इलेक्ट्रॉन्स मूव किए, इलेक्ट्रॉन्स के मूवमेंट से प्रोटॉन्स की मूवमेंट हुई, जिसकी वजह से ये सारा ग्रेडियंट और डिफरेंस बना, वही लिखा हुआ है। अब पूरा लाइन पढ़ती हूँ कि energy is used to pump protons across the membrane to create a gradient या to create a high concentration of protons within thylakoidal lumen. यही हमने पढ़ा कि ल्यूमेन की तरफ बढ़ गया था। ATP synthetase has a channel that allows the diffusion of protons back across the membrane. जहां से आए थे वहीं पर वापस भेज दो, है ना। और वो चैनल का नाम क्या है, उस चैनल का नाम होता है F naught. This releases enough energy, ये जो चैनल है, enough energy to activate ATP synthetase enzyme that catalyzes the formation of ATP. So this is how ATP gets formed. इसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, along with NADPH produced by the movement of electrons, the ATP will be used immediately in the biosynthetic reaction. देखो इन्होंने क्या बोला कि NADPH भी तो बना था, क्यों बना था? वो इलेक्ट्रॉन जो घूम रहे थे उस इलेक्ट्रॉन को इस्तेमाल कर लिया एफएनआर ने और NADPH बना लिया। इसके अलावा एटीपी बना, इन सब का इस्तेमाल होता है बायोसिंथेटिक फेज में। बायोसिंथेटिक फेज का मतलब बच्चों डार्क रिएक्शन है ना, मसाले बन चुके हैं, अब इन मसालों को यूज करेंगे और उस यूज करने वाले प्रोसेस का नाम है डार्क रिएक्शन या बायोसिंथेटिक रिएक्शन, जो कहाँ चलती है, स्ट्रोमा में, क्योंकि स्ट्रोमा में ही वो सारी एंजाइम्स हैं ये जो रिएक्शन कराएंगी, शुगर का फॉर्मेशन कराएंगी, ठीक है। और वहीं पर CO2 को फिक्स करते हैं और शुगर को सिंथेसाइज करते हैं। तो ये सारा हम नेक्स्ट lecture में पढ़ेंगे बच्चों कि how that CO2 gets fixed या how that CO2 gets reduced with the help of this ATP and NADPH। देखो लाइट रिएक्शन का जो मकसद था वो हमने पढ़ लिया, मकसद क्या था, एटीपी और NADPH को बनाना। उसके पीछे का रीजन कि एटीपी कैसे बने, मैकेनिज्म, वो सब भी हमने कवर कर लिया with the help of chemiosmotic hypothesis, ठीक है। तो मैं नोट्स भी आपको लिखवा देती हूँ बच्चों, क्योंकि नोट्स ही आपको चाहिए होता है, ठीक है। तो Chemiosmosis का जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है, थैलाकोइडल मेम्ब्रेन, लिख लो थैलाकोइडल मेम्ब्रेन, ठीक है। और क्या आपने पढ़ा, तुम्हें चाहिए Proton का पंप, और क्या चाहिए? Proton की ग्रेडियंट, और एक एंजाइम चाहिए जो इसको बनाती है, दैट इज एटीपी सिंथेटेज। फिर आप साथ में देख रहे हो उसके साथ क्या लिख बने हुए हैं, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स, है ना। ये इलेक्ट्रॉन कैरियर्स मैंने लिखे हैं सो that आपको बता सकूं कौन कहाँ पे प्रेजेंट है। ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है? Outer side of thylakoidal membrane, बाहर की तरफ प्रेजेंट है, बाहर का एक्वस इन्वायरमेंट होता है तो ये पानी में इजीली सोल्यूबल हो सकते हैं, वाटर सोल्यूबल। प्लास्टोक्विनॉन कहाँ पे प्रेजेंट होता है? मेम्ब्रेन में, है ना। और एनसीईआरटी ने इसको हाइड्रोजन कैरियर लिखा हुआ है, एनसीईआरटी ने इसको प्राइमरी एक्सेप्टर लिखा हुआ है, प्राइमरी एक्सेप्टर के साथ साथ इसको इलेक्ट्रॉन कैरियर लिखा हुआ है, ठीक है। इनर मेम्ब्रेन में है तो इनर मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है बच्चों? लिपिड की, तो ऑब्वियसली वो लिपिड सॉल्युबल चीज़ों को ही अपने अंदर रखेगी। पीसी कहाँ पे प्रेजेंट होता है बच्चों? मतलब इनर साइड की तरफ, ठीक है, टुवर्ड्स इनर साइड लिखा हुआ है, inner surface of thylakoidal membrane. ये भी एक इलेक्ट्रॉन कैरियर है, ठीक है। साइटोक्रोम क्या होता है? आयरन रिच कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये भी कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? इनर मेम्ब्रेन में। कहाँ पे? इनर मेम्ब्रेन में। और जो चीज़ इनर मेम्ब्रेन में होगी दैट वुड बी, बार बार बताने की जरूरत नहीं है, that would be lipid soluble. जो आउटर और इनर सरफेस की तरफ होगी, क्योंकि वो बाहर की तरफ झाँक रही है, तो that would be a water soluble thing, ठीक है बच्चों। तो ये सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं। अब कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं बच्चों? कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, आओ फटाफट। मिले जुले होंगे, कुछ पुराने Lectures के भी हो सकते हैं, और उम्मीद करती हूँ आपने रिवाइज कर लिया होगा तो आप सबके आंसर्स कर पाओगे। पेन पेंसिल जो भी है, चार पांच क्वेश्चन जो भी हम डिस्कस करने वाले हैं उसके लिए तैयार हो जाओ और अपने आप को मार्क करते रहना और शाबाशी देते रहना, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ कि आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट मार्क करना है। P S two is found in both grana and stroma lamellae, तो मैम ने आपको इनकी लोकेशंस बता रखी हैं, ठीक है। तो हमने पढ़ा था कि पी एस वन होता है जो दोनों में मिलता है, यही हमारा गलत हो गया यार, ठीक है। पी एस टू सिर्फ और सिर्फ कहाँ मिलता है यार? पी एस टू सिर्फ और सिर्फ ग्रैना लैमिले में मिलता है, स्ट्रोमल लैमिले में इनकी प्रेजेंस नहीं दिखाई देती है। आगे का पढ़ लेते हैं। पी एस टू इन्वॉल्व होता है फोटोलिसिस में, बिल्कुल सही बात है। पी एस वन पार्टिसिपेट करता है साइक्लिक नॉन साइक्लिक में, बिल्कुल सही बात है। The reaction centre in P S two is P six eighty, yes. अच्छा एक और चीज याद रखना, जो रिएक्शन सेंटर्स होते हैं ना, याद रखना एक चीज और, जो रिएक्शन सेंटर्स होते हैं उनमें क्लोरोफिल का मॉलिक्यूल बैठा है, कितना मॉलिक्यूल? एक मॉलिक्यूल। इन रिएक्शन सेंटर्स को ना क्वांटम कन्वर्जन सेंटर भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, क्वांटम को कन्वर्ट किया जाता है। अब इससे क्या समझ रहे हो यार, रिएक्शन सेंटर वो साइट है जहां पर क्वांटम की कन्वर्जन हो रही है। क्यों? क्योंकि फोटॉन्स आते हैं, लाइट आते हैं, एनर्जी आती है, और उस एनर्जी को वो जो भी है किस फॉर्म में निकल जाती है, वो इलेक्ट्रॉन के फॉर्म में, ठीक है। इसीलिए इसको क्वांटम कन्वर्जन भी बोलते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, याद रखना। ओके, ये हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं यार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन किसमें जरूरत नहीं होता। बिल्कुल सही बात है, किसमें जरूरत नहीं होगा यार, साइक्लिक में, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन जो निकलता है वही घूम फिर करके वापस आ जाता है, ठीक है। नॉन साइक्लिक में जरूरत होता है, नॉन साइक्लिक को ही जेड स्कीम बोलते हैं, तो ये ऑप्शन क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, ठीक है। Next, primary electron acceptor in cyclic photophosphorylation. अगर नॉन साइक्लिक होता तो फेओफाइटिन मार्क करते, क्योंकि ये अभी मैंने बताया आपको आज कि नॉन साइक्लिक में प्राइमरी एक्सेप्टर ये है, बट उसमें प्राइमरी एक्सेप्टर कौन होता है, आयरन सल्फर। आयरन सल्फर के बाद वो किस में जाता है, एफडी। एफडी के बाद वो किस में जाता है, एफएनआर में, ठीक है। तो ये हो गया। साइक्लिक ही पूछा है ना, कभी कभार मैं भी जल्दबाजी में कुछ और पढ़ लेती हूँ। हाँ, साइक्लिक ही पूछा है। Okay, next, whole scheme of transfers of electron starting from the PS2 uphill to the acceptor. आज ही मैंने बनाया, बताया आपको, पहले जब ये एक्सेप्टर के पास जाती है तो अपहिल होता है, नीचे नीचे जब आती है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट PS1 तक तो ये डाउनहिल होता है, फिर एक्साइटेशन होता है अनदर एक्सेप्टर तो अपहिल होता है, फिर डाउनहिल, बताया ना, अप डाउन जैसा है मूवमेंट वैसा ही याद रखो आप, कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। डाउन यही तो पढ़ा था हमने, किसमें होता है ये, जेड स्कीम में होता है, है ना। और जेड स्कीम देखो कहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, डी ऑप्शन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। ऑक्सीडेटिव तो यार यहाँ पर लेना ही देना नहीं है, तो तुमने माइटोकॉन्ड्रिया में पढ़ रखा है। साइक्लिक में ऐसा नहीं होता, ठीक है, क्योंकि साइक्लिक फ्लो है। पीसीआर साइकिल तो यार इसको photosynthesis डार्क रिएक्शन से रिलेट कर दिया गया है, photosynthetic carbon reduction C three cycle को बोलते हैं, वो नेक्स्ट lecture में पढ़ोगे। तो जो हमारा आंसर है that is D. Which of the following is not the requirement of chemiosmosis? देख लो Chemiosmosis का रिक्वायरमेंट कौन है, पहला ही ऑप्शन। ये जो एंजाइम है ना, ये तुम पढ़ोगे बच्चों, खाना बनाने वाली एंजाइम होती है, इसका यूज डार्क रिएक्शन में होगा। हमने इसका यूज कहीं Chemiosmosis में तो देखा नहीं, तो ये हो जाएगा answer. Stromal lamellae membrane lacks. तुम सोचोगे मैम आप टाइम तो दे ही नहीं रहे, तुम पॉज कर लिया करो, ठीक है। अगर तुम ऐसा लगे कि मैम फटाफट बताए जा रही हैं, तुम पॉज कर सकते हो। अब मैम ने टाइम दिया है, सोचो आंसर सोचो कि कौन सी एंजाइम नहीं होती है।
Stromal lamellae lacks P S one only, P S two only. देखो स्ट्रोमल लैमेले आज ही मैंने आपको दोबारा रिवाइज कराया था, बोलोगे तो पाँच छह बार और रिवाइज करा दूंगी यार, कोई परेशानी नहीं है। ये देखो ये है हमारा स्ट्रोमल लैमेले, इसमें सिर्फ पी एस वन है और पी एस वन है तो ये क्या चलाता है, साइक्लिक चलाता है। दैट मीन्स यहाँ पर पी एस टू और एन ए डी पी नहीं प्रेजेंट होगा। क्यों? क्योंकि साइक्लिक में N A D P reductase enzyme नहीं होती है, तभी तो एन ए डी पी एच नहीं बनता है। याद आ गया? अब तो तुम ये क्वेश्चन भी कर ले जाओगे कि पी एस स्ट्रोमल लैमेले में पी एस वन लैक होता है, अभी तो दिखाया था नहीं। P S two only, only लिखा हुआ है, पी एस टू के साथ एक और चीज नहीं होती है तो ओनली जाएगा नहीं यार। P S one electron carriers नहीं, ये तो दोनों चीजें होती हैं। क्या नहीं होता? यस, ये नहीं होता ना पी एस टू होता है ना N A D P reductase होता है, ठीक है। इसीलिए ना यहाँ पानी की स्प्लिटिंग होती है, ना ऑक्सीजन निकलता है, ना एन ए डी पी एच की फॉर्मेशन होती है। तो यार हमने सारा का सारा Chemiosmosis भी पढ़ लिया, कुछ क्वेश्चंस भी कर लिए हैं लाइट रिएक्शन से जो इन्वॉल्व होते हैं। नेक्स्ट चैप्टर में, सॉरी नेक्स्ट लेक्चर में जब हम मिलेंगे तो we will see that in assimilatory powers को, कौन से एसिमिलेटरी पावर्स हैं, एटीपी और एन ए डी पी एच को कैसे इस्तेमाल करेंगे खाने को एसिमिलेट करने के लिए, है ना। तो प्लीज पढ़ करके आना, प्लीज नहीं बोलना चाहिए, तुम्हें पढ़ के ही आना है बच्चों, रिवाइज करके आना है, तभी हम उसको लिंक कर पाएंगे थ्रू डार्क रिएक्शन। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं बच्चों, तब तक के लिए bye bye and take care.